Good morning 8th class. Today we will start our chapter number 35, Creative Writing Comprehension. ठीक है? So comprehension means any paragraph, unseen passage जो आपके एग्जाम में हर बार आता है और जो आप हमेशा डिफ़िकल्टी फेस करते हैं अनसीन पैसेज को सॉल्व करने के लिए। तो आप इस डिफ़िकल्टी से कैसे निजात पा सकते हैं, यानी कि आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और कैसे किसी अनसीन पैसेज को आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, ये आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है? तो आपको कोई भी अनसीन पैसेज करने के लिए या समझने के लिए हमारी, हमारी जो मेन चीज़ है वो है रीडिंग स्किल्स। ठीक है? To improve your reading skills हम क्या-क्या कर सकते हैं या आप क्या-क्या कर सकते हैं अपनी, अ, रीडिंग स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए, वो देखिए आप। फर्स्ट पॉइंट देखिए, make a habit of reading books and newspaper etcetera. यानी कि आप अपनी एक हैबिट बनाइए, you can read any book, you can read any newspaper. ठीक है, जितना आप ज़्यादा रीड करेंगे आप उतना ही ज़्यादा उस प्रिंटेड मटेरियल को समझ पाएँगे, राइट। सेकंड पॉइंट में ये बताया गया है कि आप कोई भी अगर कोई पैसेज रीड करते हैं तो आप उसे इतना ध्यान से पढ़िए कि उस आपको एक बार रीडिंग में ही समझ में आ जाए कि वो पैराग्राफ में हमें क्या बताना चाहता है, राइट। ठीक है, उसके बाद अगर आपके एग्जाम में कोई, अ, क्या कहते हैं आपका अनसीन पैसेज आता है तो आपको उसके क्वेश्चंस बहुत ही ध्यान से पढ़ने चाहिए, सेंटेंसेस को अंडरलाइन करना चाहिए जो भी मेन है, ठीक है, और clauses to find out which part of the passage is each question refers to, read the passage between the lines, right. Then do not copy sentences from the passage to your answers. यानी कि ऐसा नहीं है कि आपके जो पैसेज में आंसर लिखे हुए हैं वही आप सेम अपना, अपना, अपने, अ, अपने क्वेश्चंस के आंसर आप सेम कॉपी कर दें, नहीं। You can try to write on your own, in your own words, right. आप जितना कोशिश हो सके अपने आंसर अपने वर्ड्स में लिखिए। हो जाता है कभी-कभी ग्रामेटिकली एरर आ जाते हैं, बट आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे देन उतना ही ज़्यादा आपकी राइटिंग स्किल्स भी बढ़ेंगी। Then write answers in a clear and to the point style, यानी कि जितना क्वेश्चन आपसे पूछा जाए उतना ही आपको आंसर लिखना है। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन कोई और पूछा गया है और आंसर आप कुछ और कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, right. Then make sure that you use the same sequence of numbering the answers as is used in the question paper. यानी कि आप नंबर वाइज ही लिखें, ऐसा नहीं कि आप सेकंड क्वेश्चन पहले कर रहे हैं देन फिफ्थ क्वेश्चन पहले कर रहे हैं या फर्स्ट क्वेश्चन लास्ट में कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक प्रॉपर सेम सीक्वेंस में आंसर्स होने चाहिए अनसीन पैसेज के, ठीक है। Marks awarded to each question should determine the length of your answer, यानी कि आपका कोई भी क्वेश्चन उसके सामने मेंशन होता है कि ये आंसर क्वेश्चन कितने नंबर का है, राइट। तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको अपना आंसर्स लिखने होते हैं if you are writing in your own words. Words limit भी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी, अ, लिखते जा रहे हैं लिखते जा रहे हैं, आप पूरा एस्से बना दिया है आपने पूरे आंसर का, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चंस की जो वोकेबलरी है, ठीक है, वो हमेशा टू द पॉइंट होनी चाहिए।
ठीक है। हेडिंग और title is determined by the main idea और कैरेक्टर ऑफ द पैसेज, यानी कि आपको ने देखा होगा ना कि आपके जब भी अनसीन पैसेज आता है तो उसका, उसका लास्ट क्वेश्चन हमेशा यही होता है कि give the suitable title to this paragraph, right. तो आपने अगर पैराग्राफ को ठीक, ठीक से पढ़ा है तो मेक श्योर कि you can give the suitable title to this, to, to that passage, ठीक है। और मेक श्योर कि आप जो पैसेज का जो टाइटल लिख रहे हैं वो एक वर्ड या टू वर्ड्स में ही, जितना शॉर्ट हो सके उतना ही होना चाहिए, ठीक है। So I hope, uh, you got this chapter. आपको अनसीन पैसेज दिए गए हैं that you have to do, ठीक है। लास्ट के टू जो अनसीन पैसेज हैं you will have to do by yourself, and if you are facing any problem then you can let me know. Thank you.